हेलो एवरीवन, तो इस लेसन में हम बात करेंगे कि जो DOES वर्ड है उसको हम कैसे यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि जो DOES है इसके बहुत सारे यूसेस हैं। तो जो सबसे पहला यूज़ ये है कि जो थर्ड पर्सन और सिंगुलर में और प्रेजेंट टेंस में हमको यूज़ करना है। तो इसमें तीन चीज़ें, एक तो थर्ड पर्सन होना चाहिए और सिंगुलर होना चाहिए, यानी कि वो वर्ड एक को दिखाता हो और प्रेजेंट टेंस में आपको इसका यूज़ करना है। अब थर्ड पर्सन क्या होता है, जैसे कि फर्स्ट पर्सन में जो बोल रहा है, जैसे आई, तो फर्स्ट पर्सन होता है, यानी कि जो इंसान बोल रहा है वैसे वर्ड्स जिसमें वो इंसान खुद इंक्लूड है। जैसे आई का मतलब मैं होता है, मैं बोलूँगा वी, तो वी का मतलब होता है हम, तो हम में भी मैं आऊँगा, तो जो आई और वी है वो होता है फर्स्ट पर्सन। सेकंड पर्सन हो गया आप, यू, सामने वाला यू। थर्ड पर्सन होता है ना तो मैं ना आप, कोई तीसरा इंसान, यानी कि ही वह, शी वह, इट, उसको हम बोलते हैं थर्ड पर्सन। तो थर्ड पर्सन मुझे क्लियर हुआ कि होता क्या है। सिंगुलर का मतलब एक, यानी कि ही की अगर मैं बात करूँ तो वह एक है वो। शी की अगर मैं बात करूँ तो शी का मतलब भी होता है वह, गर्ल्स के लिए हम यूज़ करते हैं, लड़कियों के लिए। इट का मतलब भी होता है यह, सिंगल के लिए यूज़ होता है। तो थर्ड पर्सन चाहिए मेरे को, सिंगल होना चाहिए और प्रेजेंट टेंस में यूज़ करते हैं। तो ये है आपका जो अभी मैंने बताया, ही, she, it और एक सिंगुलर नाउन के साथ, और किसमें प्रेजेंट सिंपल टेंस में यूज़ करते हैं। इससे DOES से हम क्वेश्चंस बनाते हैं और नेगेटिव सेंटेंसेस भी बनाते हैं। पहले क्वेश्चंस को देखते हैं। अब पहला क्वेश्चन है DOES she like chocolate, क्योंकि प्रेजेंट है, क्या उसको चॉकलेट पसंद है? DOES she like chocolate. और नेगेटिव है ही डजेंट ईट मीट, वो मीट नहीं खाता। अब DOES से मैं कुछ और एग्जांपल्स आपको देता हूँ। DOES ही वर्क, क्या वो काम करता है? DOES she dance, क्या वो नाचती है? DOES he clean the house, DOES he clean the house, क्या वो घर को साफ करता है? DOES she go to office, क्या वो ऑफिस जाती है? तो इस तरह से मैं बनाऊंगा क्वेश्चंस। फिर है नेगेटिव में, अगर आपको बोलना है कि वही वो ये काम नहीं करता है, वो ये काम नहीं करती है, ही डजेंट ईट मीट, भाई वो मीट नहीं खाता है। ही डजेंट डांस, वो नाचता नहीं है। He doesn't clean the house, वो घर साफ नहीं करता है। ही डजेंट वॉच मूवीज़, वो मूवीज़ नहीं देखता है। तो इस तरह से हम नेगेटिव्स को बनाते हैं।
अब इसका हम यूज़ एम्फेसाइज करने के लिए भी करते हैं। जिस तरह से हम डू लगा के सेंटेंसेस को बोलते हैं, उसी तरह DOES से भी हम किसी बात पे अगर आप जोर दे रहे हो, जैसे मैंने पूछा DOES he go to office, क्या वो ऑफिस जाता है, तो आप जोर दे के बोले हाँ भाई जाता है, तो आप बोलोगे he DOES go to office, तो DOES वहाँ पे आ जाएगा। तो जैसे अब यहाँ पे लिखा है she DOES enjoy playing the piano specially classical pieces. भाई वो पियानो बहुत ही अच्छे से इंजॉय करती है, पियानो बजाना उसको बहुत ही ज़्यादा पसंद है, स्पेशली कौन सा, क्लासिकल, क्लासिकल पीसेस। क्लासिकल का मतलब होता है जो पुरानी धुन होती है, जैसे बीस तीस साल पुराने अगर आप गानों की बात करोगे तो हमको उसको क्लासिकल कैटेगरी में डालते हैं। जैसे अगर हम इंडिया में बात करें तो क्लासिकल डांस की अगर मैं फॉर्म की बात करूँ तो हो जाएगा कथक हो जाएगा, वो क्लासिकल है, तो ट्रेडिशनल आप बोल सकते हैं। तो आते पॉइंट पे, she DOES enjoy playing the piano, उसको पियानो बजाना बहुत ही अच्छा लगता है, वो इन्जॉय बहुत करती है। He DOES know a lot about cars, उसको कार के बारे में बहुत ज़्यादा पता है। Even though he is not a mechanic, जबकि वो मैकेनिक नहीं है। So he DOES know a lot about cars, वहाँ पे हम जोर दे रहे कि भाई उसको कार्स के बारे में बहुत ज़्यादा पसंद पता है। और अगर आप किसी हैबिचुअल एक्शंस के बारे में पूछ रहे हैं, हैबिचुअल एक्शंस का मतलब होता है वो एक्शंस जो वो इंसान हर दिन करता है। जैसे कि DOES your dog bark a lot at night, क्या आपका कुत्ता रात में भौंकता है? DOES your dog bark a lot at night. और इससे पहले मैंने एक क्वेश्चन बोला था, DOES he go to office, क्या फिर वो ऑफिस जाता है? DOES she dance in the class, क्या वो क्लास में नाचती है? तो इस टाइप के क्वेश्चंस बनाने के लिए भी आप DOES का यूज़ करोगे। जैसे कि DOES she often visit her grandparents on weekends, क्या वो वीकेंड्स पे अपने ग्रैंड पेरेंट्स को मिलने जाती है? तो ये हैबिचुअल एक्शंस है। एक्सप्रेसिंग सरप्राइज और डिसबिलीफ, अगर आप सरप्राइज को एक्सप्रेस कर रहे हो, कुछ ऐसा हुआ जिसमें कि जिसने कि आपको शॉक सा कर दिया, I mean happy tone में, तब आप वहाँ पे भी DOES का यूज़ करोगे। जैसे कि DOES he really speak five languages fluently, क्या वो सच्ची में पांच भाषाएं बोलता है? यहाँ पे सरप्राइज हो कि भाई वो पांच भाषा बोलता है, लैंग्वेजेस बोलता है, आपको बिलीव नहीं हो रहा है और आप ये question DOES he really speak five languages fluently? DOES she always arrive late to meetings, क्या वो सच्ची में हमेशा मीटिंग में लेट आती है? अगेन आप सरप्राइज हो रहे हो। DOES she always arrive late to meetings?
और एक होता है टैग क्वेश्चन, उसमें भी हम DOES का यूज़ करते हैं। जैसे कि मैंने बोला he goes to the gym regularly, doesn't he? वो हर दिन जिम जाता है, जाता है कि नहीं? Doesn't he? She doesn't like spicy food, उसको मिर्च मसाले वाला खाना पसंद नहीं है। सच में? DOES she? तो भैया जो क्वेश्चन टैग होता है, अगर देखो शुरुआत में मैंने सेंटेंस यहाँ पे लिखा हुआ है she doesn't like spicy food, उसको स्पाइसी फूड मसालेदार खाना पसंद नहीं है। फिर मैं DOES she, तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क दिख रहा है आपको, तो इसको हम बोलते हैं क्वेश्चन टैग। शुरुआत एक सेंटेंस से हो रही है और आप लास्ट में बोलो सच में वो ऑफिस जाता है ना, जो है ना वाला चीज़ है उसको हम बोलते हैं क्वेश्चन टैग। उसको वो वो डा वो नाचती नहीं है, है ना, तो जो है ना है वो क्वेश्चन टैग है। तो हम DOES थर्ड पर्सन सिंगुलर के साथ यूज़ करते हैं, वो कौन से टेंस में? प्रेजेंट सिंपल टेंस में। हम इसे क्वेश्चंस बना सकते हैं, नेगेटिव सेंटेंसेस बना सकते हैं, और तो और अगर मुझे किसी चीज़ पे बात जोर दे के बात करना है और अगर कंफर्मेशन लेना है सच में ना, तब मैं DOES का यूज़ करता हूँ। हम मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।